नमस्कार, आपका स्वागत है BB News में। Iran के रेगिस्तान में ऐसी कई जगह हैं जहां जमीन 600 फीट नीचे पानी की नहरें बहती हैं। उन्हें वहां स्थानीय स्तर पर Kanat कहा जाता है। पुरातत्व विभाग के अफसर भी इन नहरों को देखकर आश्चर्यचकित रह जाते हैं। कई वर्षों तक तो यह भी पता नहीं था कि इस पानी का स्रोत कहां पर है, लेकिन गहराई से अध्ययन करने के बाद पता चला कि दूर पहाड़ों की River Valley से ये नहरें निकली हैं जो जमीन के अंदर स्वच्छ पानी का बड़ा स्रोत बन गई हैं। सैकड़ों गांव इस पानी को इस्तेमाल में लाते हैं। रेगिस्तान में ऊपर से देखने पर गुफा जैसे छोटे छोटे गड्ढे दिखाई देते हैं। उनके अंदर जाने के बाद पानी बहने की आवाज़ साफ सुनाई देने लगती है। पुरातत्व सर्वेक्षण की रिपोर्ट के अनुसार रेगिस्तान में जमीन से 100 फीट नीचे मौजूद ये नहरें 3000 वर्ष पुरानी हैं। संभवतः इन्हें लौह युग में बनाया गया होगा, लेकिन आज इन्हें engineering का चमत्कार माना जाता है। जल स्रोत से लंबी नहरें खोदना, उनमें ढाल इस तरह रखना कि पानी बहता भी रहे लेकिन इतनी तेजी से भी न बहे कि नहरों को नुकसान पहुंचाए, यह सब प्राचीन engineering का कमाल ही है। Iran के कई हिस्सों में फैली इन Kanat की कुल लंबाई धरती से चांद की दूरी के बराबर मानी जाती है। कुछ जगहों पर ये नहरें बहुत अच्छी स्थिति में हैं और टूरिस्ट्स के लिए एक अट्रैक्शन भी हैं। UNESCO ने वर्ष 2016 में फारसी Kanat को विश्व धरोहर घोषित किया था। UNESCO ने माना है कि Iran की प्राचीन सभ्यता में पानी की आपूर्ति का यह श्रेष्ठ उदाहरण है। मुस्लिम आक्रमणकारियों और सिल्क रूट के व्यापारियों के साथ Kanat की तकनीक अन्य देशों में पहुंची, इसीलिए मोरक्को और स्पेन तक में इनकी मौजूदगी मिलती है। इन Kanat की देखरेख करने वालों को मिराब कहा जाता है। 102 साल के Gulreza Nabipur कुछ आखिरी मिराबों में हैं। उन्हें Iran सरकार ने नेशनल लिविंग ट्रेजर का दर्जा दे रखा है। इन कनातों को सालाना मेंटेनेंस की जरूरत होती है। पहले यह काम जनभागीदारी से होता था, लेकिन 1960 और 70 के दशक से लोगों की इस काम में रुचि कम होने लगी। वे पहले की तरह Kanat पर निर्भर नहीं थे।